नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको गौतम जी के साथ घटित हुई घटना जो 26-11-2008 में मुंबई की ऐतिहासिक इमारतों Taj hotel समेत जहां पर आतंकियों ने हमला किया था, उसमें गौतम जी की जान ओम बन्ना सा ने कैसे बचाई। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस वीडियो के नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बगल में बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन जरूर कर लें, जिससे इस चैनल पर आगे आने वाले सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी बिल्कुल फ्री। गौतम जी राजस्थान के जयपुर के रहने वाले हैं। वह ओम बन्ना सा को बहुत मानते हैं। कोई भी कार्य करने से पहले वह ओम बन्ना सा की पूजा करते हैं। जब 26-11-2008 का जो आतंकी हमला हुआ था तो गौतम जी को मुंबई जाना पड़ा था और वह मुंबई के Taj hotel में 2 दिन रुकने वाले थे और वह होटल में पहुंच गए और एक रात उन्होंने शांति से बिताई। उसी रात को जब रात के 3:30 से 4 का टाइम हुआ था तो उनको एक सपना आया। उस सपने में उन्हें लोगों की चीखती हुई आवाज़ें सुनाई दी और कुछ समय बाद उसमें उसे यह भी सुनाई दिया कि इस होटल से तुम चले जाओ, यहाँ पर कुछ बुरा होने वाला है। और उसी दौरान गौतम जी की आंखें खुल गई और वह बुरी तरह से डर गए कि यह क्या था। फिर वो अपने इष्ट देव ओम बन्ना सा को याद करके वापस लेट गए और जो ही सुबह हुई तो उसने वहाँ से जाने में ही अपनी भलाई समझी। उन्होंने ओम बन्ना सा का आदेश समझा, रात का जो सपना था उसे। फिर उसने अपने दोस्त को फ़ोन किया जो काफ़ी दूरी पर, और दोस्त को फ़ोन कर वह उसके पास ठहरने के लिए चले गए। और उधर से आतंकियों ने कई सारी ऐतिहासिक इमारतों पर ताबड़तोड़ गोलीबारियां शुरू कर रखी थी। और जब शाम हुई तो वह कसाब समेत करीब 9-10 आतंकी Taj hotel में पहुंच गए। Taj hotel में उस समय शाम का वक्त था, खाने के लिए लोग इकट्ठा हुए थे। उसी समय आतंकियों ने जमकर गोलीबारी की। उसमें 31 लोगों की जान चली गई, कुछ विदेशी थे और कुछ अन्य लोग शामिल थे। तो उसी दौरान गौतम जी भी टीवी पर लाइव टेलीकास्ट देख रहे थे। टीवी न्यूज़ चैनलों ने जो कवरेज कर रखी थी, तो गौतम जी ने ओम बन्ना सा का बार बार धन्यवाद किया कि ओम बन्ना सा, अगर आपने मुझे सपने में आकर यह बात बताई ना होती तो आज शायद मैं भी जिंदा नहीं होता। तो ओम बन्ना सा ने गौतम जी की रक्षा की। उस आतंकी हमले में करीब 160 से अधिक लोगों की जान चली गई थी, जिसमें 26 से अधिक पुलिस के जवान थे, हेमंत करकरे सहित कुछ विदेशी भी थे और अन्य नागरिक थे, जिसमें उस हमले में एकमात्र जिंदा आतंकी असमर, अजमल कसाब को पकड़ा गया था, जिसे 2012 में करीब 4 साल बाद पुणे की यवरा, यरवदा जेल में फांसी दी गई थी। तो ओम बन्ना सा की चमत्कार की यह कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें। मिलते हैं अगली किसी कहानी में, तब तक के लिए धन्यवाद।